अपने घर से निकली हुई इन बहुत सारी प्लास्टिक बोतलों को आप लैंडफिल में जाने से बचा सकते हैं। साथ ही साथ पर्यावरण के प्रति आप अपना एक जिम्मेदारी भरा कदम भी उठा सकते हैं। बहुत सारे मेरे भाई बहन garden में बखूबी इस्तेमाल करते भी हैं, पर कुछ भाई बहन होते हैं जो पहली बार गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं तो उनको यही कन्फ्यूजन होता है कि छोटी छोटी बोतलों में कौन से पौधे लगाए जा सकते हैं। बहुत अहम सवाल और मेरा पसंदीदा टॉपिक। एक नहीं सैकड़ों पौधे आपको बताने वाली हूँ जो आप इन बोतलों में लगा सकते हैं। तो जुड़े रहिए मेरे साथ अंत तक। नमस्कार, WastyBesty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत करती हूँ आज इसी बहुत अहम और अपने पसंदीदा मुद्दे के साथ। मैं अगर अपनी बालकनी को plasticgarden बोलूँ तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि जाने कितनी बोतलें मेरे garden में समाई हुई हैं। सबसे पहला पौधा मैं उठाती हूँ अपना गर्मियों का राजा पोर्चुलाका, पर्सलेन, मॉस रोज, ये सब किसी गमले के मोहताज नहीं होते। छोटी छोटी बोतलों में आप लगा सकते हैं। पूरी रेलिंग मेरी भरी हुई है इन्हीं बोतलों से, शायद ही इक्का दुक्का पौधे गमलों में लगे होंगे। दूसरा पौधा आप चुन सकते हैं अपना रेन लिली। छोटा सा पॉट है ना, दो लीटर की बॉटल अगर आप चुनते हैं तो आप अपने रेन लिली को बखूबी इन बोतलों में उगा सकते हैं। तीसरा पौधा मैंने आपके लिए चुना है अपना ये लालसा। छोटी से छोटी बोतलों में भी आप इसकी कटिंग लगा के डाल देंगे तो बखूबी ये फलता रहेगा आपके garden में। और चौथे नंबर पर आप चुन सकते हैं अपना खूबसूरत सा पर्पल हार्ट। ये जो बोतल आप देख रहे हैं, दो घूंट पानी वाली बोतल है जो सबसे छोटी वाली आती है। तो इस पौधे के लिए आप अपनी सबसे छोटी वाली बोतलें भी चुन सकते हैं। पांचवा पौधा आप चुन सकते हैं अपना खूबसूरत सा टर्टल वाइन। कितनी भी छोटी बॉटल में आप लगा के डाल देंगे तो न जाने कितनी सारी लटक लटक के खूबसूरती बढ़ाएगी आपके garden में। छठवें नंबर पर आप अपने कैक्टस और सक्लेंट्स इन छोटी छोटी बोतलों में लगा सकते हैं। न जाने कितनी वैरायटीज़, मैं सिर्फ आपको एक कैटेगरी दिखा रही हूँ, वैरायटीज़ तो बहुत सारी। सातवें नंबर पर मैं आपके लिए लेके आई हूँ पेटीलेंथस, अपना डेविल्स बैकबोन। छोटी सी बोतल के टुकड़े में लगा है, है ना। आठवें नंबर पर अपना हमेलिया यानी कि फायर बुश। ये जो पौधा रखा है, बड़ा वाला तो बड़े गमले में लगा है, पर यहाँ पर दो लीटर की बॉटल में मैंने जो कटिंग लगाई थी पिछले साल, तो बखूबी यहाँ पर फूल रही है। तो है ना बोतलों का कमाल। नवा पौधा आप चुन सकते हैं अपना वंडरिंग जियो। बोतलें यहाँ पर आप मेरी कुछ दो लीटर की देख रहे होंगे, कुछ एक लीटर की और कुछ सबसे छोटी वाली शायद हंड्रेड एम एल, यहाँ तक कि आप फिफ्टी एम एल की भी बोतल चुन सकते हैं। तो खूबसूरत सा वंडरिंग जीव आप बोतलों में लगाएं, गमलों की आपको कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दसवां पौधा अपना जीजी प्लांट। अब ये जीजी रानी तो आपको गमले की ज़रूरत ही नहीं, किसी भी बोतल में लगा दीजिए। मैंने छोटी छोटी सी कटिंग्स लगाई थी, बखूबी चल रही हैं।
अब आगे बढ़ते हैं हम लोग ग्यारहवें पौधे की तरफ और ग्यारहवां पौधा अपना हो जाएगा टैंगल हार्ट। बिल्कुल छोटा सा अपना बोतल का टुकड़ा है, वहाँ पर ये फल फूल रही है अपनी खूबसूरत सी वाइन। बारहवां पौधा आप चुन सकते हैं ये अगावे। हालांकि अगावे एक ऐसा पौधा है जिसको बड़े गमले की ज़रूरत होती है, पर बड़ा गमला मैं एडजस्ट नहीं करा पा रही थी, तो मैंने क्या किया कि कुछ एक मीडियम साइज़ के गमलों में लगाए और दो अगावे मैंने यहाँ पर सिर्फ एक लीटर की बॉटल में लगा के डाल दिए थे। आप चाहें तो दो लीटर की बॉटल में जब आप लगाएंगे तो इस अगावे को भी गमले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको अगावे दिखाते दिखाते अचानक से शुरू हो गई बारिश, तो मैं जाती हूँ पौधों को छतरी पहनाने। आप क्या करेंगे, छोटा सा यहाँ पर मैं लेती हूँ विराम। आप जल्दी से दबाएंगे लाइक का बटन, साथ ही साथ अगर चैनल से जुड़ना चाहते हैं, हमारे परिवार के साथ जुड़ना चाहते हैं तो बेल आइकन दबाएंगे। और अगर आपको लगता है कि किसी अपने को वीडियो शेयर कर सकते हैं तो वीडियो शेयर कर दीजिए। प्लास्टिक बचाएं, पर्यावरण बचाएं और मेरे इस छोटे से कदम में अपना हाथ बढ़ाएं। तेरहवें नंबर पर एक और पौधा मैं आपको दिखा रही हूँ, मुझे इसका नाम नहीं पता है, आपको अगर नाम पता है तो आप नाम बता दीजिएगा। हालांकि नर्सरी वाले ने बताया था कि लाल सा ही है ये, अपना ग्रीन कलर वाला, भगवान जाने। चौदहवें नंबर पर आप चुन सकते हैं अपना सिंगोनियम यानी कि एरो हेड प्लांट। मेरी बालकनी में कम से कम सैकड़ों बोतलों में सिंगोनियम लगा पड़ा होगा, बखूबी चलता है, कुछ भी नहीं करना होता है। पंद्रहवें नंबर पर देखिए एक बॉटल में दिखा रही हूँ मदर ऑफ थाउजेंड्स की। बारिश के मौसम में थोड़ा सा ख़राब हो गया था इसलिए थोड़ी सी हालत ख़राब है, वरना ठीक ठाक चलता है। मदर ऑफ मिलियंस भी यहाँ पर चलता है। तो एक एक नंबर पर कई कई सारे पौधे यहाँ पर ऐड हो रहे हैं, मैं सिर्फ शॉर्ट में बताने की कोशिश कर रही हूँ। यहाँ पर अपना एक बहुत खूबसूरत सा पौधा स्नेक प्लांट सेंसेवेरिया, ना जाने कितना सारा मेरे यहाँ बोतलों में लगा पड़ा है। और अगर आप चाहते हैं कि गमले नहीं खरीदने हैं, प्लास्टिक का उपयोग करना है अपने garden में, तो इस सेंसेवेरिया के बहुत सारे पौधों को आप बोतलों में लगा सकते हैं। दो लीटर की बोतल से आप इस तरह से अपना खूबसूरत से गमले बना सकते हैं या फिर अपनी साधारण सी बोतलों में लगा सकते हैं। इस कोने में न जाने कितनी सारी छोटी-छोटी बोतलें भरी पड़ी हैं, एक एक करके मैं नहीं दिखाऊंगी, सिर्फ एक एक चीज़ मैं सैंपल के तौर पर आपको दिखा रही हूँ, वरना मेरी बालकनी में बोतलों का पूरा का पूरा अंबार लगा हुआ है। मैं न सिर्फ अपने घर की बल्कि जहाँ पर जाती हूँ वहाँ से लोगों की बोतलें लाके मैं इकट्ठा करती रहती हूँ और मेरी पूरी बालकनी 99% अपना बोतलों से बनी हुई है। तो आप चाहें तो आप भी अपनी छोटी-छोटी कोशिशें कर सकते हैं, बोतल छोटी हो या बड़ी हो, हर बोतल का खूबसूरती के साथ उपयोग कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने सत्रहवें पौधे की तरफ। अपना बोट ले ली रियो। बोतल का साइज आप देख रहे हैं, बहुत छोटी सी बोतल है, जो आधा लीटर की बोतल आती है शायद वो वाली है, उसी का नीचे वाला हिस्सा है और बखूबी यहाँ पर अपना ये बोट ले ली चल रहा है। जब प्लास्टिक की बोतलों में हम पौधे लगाते हैं तो ऐसा नहीं होता कि पौधे मर जाएंगे, बस थोड़ी सी सतर्कता चाहिए होती है। अट्ठारहवें नंबर पर अपना ऑल्टरनेंथ्रा, पचासों बोतलों में मेरे garden में ऑल्टरनेंथ्रा मिल जाएगा। और जैसा कि पीछे बताया कि सिर्फ एक एक सैंपल आप देखिए, सारे सैंपल्स दिखाने बैठूंगी तो वीडियो अननेसेसरी बहुत लंबा हो जाएगा। यहाँ पर मेरा मकसद है आपका हौसला बढ़ाना कि कोई भी बोतल बेकार नहीं है। इस तरह के सारे पौधे आप बोतलों में लगा सकते हैं, एक एक पौधे का नाम बताना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर उन्नीसवें नंबर पर मैंने आपके लिए चुना अपना स्वीट पोटैटो वाइन। कोई ज़रूरत नहीं है इस पौधे को गमले की, बोतल में लगाइए। बीसवां पौधा अपना सुख शांति, छोटी छोटी सी कटिंग्स बोतल में लगा के डाल दीजिए। इक्कीसवां पौधा अपना बेबी टीयर्स, सकलेंट कैटेगरी का पौधा, और आप देख ही रहे हैं मेरा दो लीटर की बॉटल में लगा है। आप छोटी बॉटल में भी चुनेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। सकलेंट है, कम पानी की ज़रूरत है। लेमन ग्रास आप दो लीटर की बोतलों में लगा दीजिए, बखूबी आपका लेमन ग्रास फैलता रहेगा आपके बगीचे में। तेईसवें नंबर पर आप अपना ये चुन सकते हैं पेनी वार्ट, बहुत सारा छोटी छोटी बोतलों में मेरे garden में लगा पड़ा है। अब यहाँ पर चौबीसवें नंबर पर बोलिवियन ज्यू, छोटी छोटी बोतलों में आप जितना चाहें उतना लगा के डाल दीजिए। पच्चीसवें नंबर पर आप चुन सकते हैं अपना स्पाइडर प्लांट, जहाँ पर गमलों के मर गए वहाँ बोतल का मेरा नहीं मरा स्पाइडर प्लांट। यहाँ पर एक और पौधा देखिए अपना ब्लड लीफ, बहुत सारा मेरा बोतलों में लगा पड़ा। और यहाँ पर देखिए छोटा सा डिस्पोजल ग्लास में दिखा रही हूँ, इस पौधे को कभी भी गमले की ज़रूरत नहीं होती है। सत्ताईसवें नंबर पर आप अपना कोई भी ड्रेसिना चुन सकते हैं बोतलों में लगाने के लिए। यहाँ पर कई सारे मेरे बोतलों में लगे हैं, पर चूँकि बारिश हो गई है इसलिए मैं एक एक उठा के नहीं दिखा पा रही हूँ, फ़ोन में पानी पड़ रहा है तो मुझे उसको भी बचाना है। कोलियस, कोलियस भी आप अपनी छोटे छोटी बोतलों में बखूबी लगा सकते हैं, कोई समस्या नहीं होगी, बशर्ते कि उन बोतलों में ड्रेनेज होल होना चाहिए, पानी रुकना नहीं चाहिए। उनतीसवें नंबर पर देखिए खूबसूरत सा अपना जेड प्लांट, आप कितनी भी छोटी से छोटी बोतल में लगा के डाल दीजिए, आपको कभी भी गमला खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जेड प्लांट के लिए, है ना। तीसवें नंबर पर मैं आपके लिए लेके आई हूँ अपना मैक्सिकन मिंट, यानी कि जिसको हम लोग अजवाइन बोलते हैं।
अजवाइन को भी कभी गमले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इकतीसवें नंबर पर अपना सबका प्यारा, सबका राज दुलारा मनी प्लांट। अपने garden की अगर सारी बोतलें मैं गिनने बैठूंगी तो मुझे नहीं लगता कि 500 से कम का आंकड़ा बैठेगा। न जाने कितने सारे रूपों में मैं अपनी बोतलों को सजाती रहती हूँ। और इस बोतल को देखने के बाद तो बस एक ही लाइन याद आई, छोड़ेंगे न हम तेरा साथ ओ साथी मरते दम तक। जी हाँ, बोतल देख रहे हैं, जब तक बोतलें सड़ती नहीं है, गलती नहीं है, तब तक मैं उनको इस्तेमाल करती रहती हूँ। अपना छोटा सा पेंसिल कैक्टस, ये पौधा भी आप छोटी छोटी बोतलों में लगा सकते हैं। यानी कि यहाँ पर सारांश अगर देखा जाए तो सैकड़ों ऐसे पौधे हैं जो आप इन बोतलों में लगा सकते हैं। बारिश शुरू हो गई है तो बहुत सारे कोने के पौधे मैं नहीं दिखा पाई, क्योंकि बारिश में वीडियो बनाना यानी कि फ़ोन के साथ खतरा मोल लेना। बाकी आप मेरी बालकनी में अभी नहीं, पहले भी जब भी नज़र डालते होंगे तो ना जाने कितना सारा यहाँ पर आपको लटका मिलेगा। मनी प्लांट एक ऐसा पौधा है ना, जहाँ पर कटाई छटाई की ज़रूरत हुई, जो बोतल अगल बगल मिली बस उसी में लगा के डाल दिया। तो ये सब कुछ होता है हमारी कोशिशों का नतीजा। जब हम कोशिश करते हैं तो वो कोशिश हमारे फ़ायदे में होती है हमेशा। बस ये ध्यान में रखिए, जब आप अपने से हटकर थोड़ा सा पर्यावरण के लिए सोचना शुरू कर देंगे तो आपको कभी कोई समस्या नहीं आएगी। आपको कोई समस्या आती है तो मैं यहाँ पर बैठी हूँ आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए। बस आपसे चाहती हूँ कि आप कोशिश करें और मेरी इस कोशिश में आप अपना थोड़ा सा सहयोग ज़रूर दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, हमारे परिवार से जुड़ने के लिए बेल आइकन दबा दीजिए और इंतज़ार करिए किसी अगले वीडियो का। धन्यवाद। Happy gardening.